This is the last topic from care of dying patient. ठीक है, leaving of hospital against medical advice, LAMA बोला जाता है। Leaving of medical hospital against medical advice means अगर हॉस्पिटल अथॉरिटी, हॉस्पिटल के फिजिशियन डॉक्टर अलाउ नहीं करते हैं तब भी बॉडी को ज़बरदस्ती या फिर ज़बरदस्ती ले जाया जाता है कि नहीं हमको ले जाना ही है, पेशेंट के रिलेटिव्स या पेशेंट ऐसा फोर्स करता है, तो उस कंडीशन में लामा बोला जाता है। ठीक है, मतलब हॉस्पिटल के अगेंस्ट, पेशेंट को ले जाया जा रहा है। A client has decided to leave the hospital against medical advice, मतलब डॉक्टर मना करेगा तो भी वो ले जाना चाहता है। For the client must be sign a form releases the physician and the health care in situation from any legal responsibility his और हर हेल्थ स्टेटस। ठीक है, तो उस टाइम पे लामा के कंडीशन में अगर पेशेंट नहीं, पेशेंट चाहता है हॉस्पिटल छोड़ना तो उसके में एक फॉर्म साइन कराया जाता है कि अगर पेशेंट को रास्ते में कुछ भी हुआ तो उसके लिए हॉस्पिटल अथॉरिटी या हॉस्पिटल रेस्पॉन्सिबल नहीं होगा। अगर रास्ते में उनका डेथ हुआ या फिर उसके बाद हॉस्पिटल से ले जाने के बाद पेशेंट को कुछ भी हुआ तो। ठीक है, the client is informed of a possible risk before signing the form, मतलब फॉर्मेट है वो साइन है, क्योंकि वो हॉस्पिटल डिपार्टमेंट या डॉक्टर के अगेंस्ट ले जा रहा है, तो वो डॉक्टर फॉर्म साइन करवाने से पहले डॉक्टर को ये लिखित में मतलब रिटर्न फॉर्म में देना पड़ता है कि रास्ते में ले जा रहे हो, पेशेंट का हालत ठीक नहीं है, तो रास्ते में ये ये हो सकता है, तो उसमें फिर पेशेंट के रिलेटिव्स को साइन करना होता है। ठीक है, एक फॉर्म होता है लामा का, मतलब ऐसा ऐसा हो सकता है, डॉक्टर बताता है, फिर भी पेशेंट को उन लोग ले जाते हैं, उस कंडीशन में ये लामा फॉर्म होता है। A condition sign nature must be witnessed, the form become part of client's record. फिर वो एक क्लाइंट्स के रिकॉर्ड का पार्ट बन जाता है, तो उसको फिर हॉस्पिटल में रखा जाता है उस फॉर्म को, और वो ये इंडिकेट करता है कि अगर पेशेंट को कुछ भी होगा हॉस्पिटल से निकलने के बाद तो वो रिस्पॉन्सिबल नहीं होंगे, हॉस्पिटल के नर्स, डॉक्टर्स या फिर कोई भी अथॉरिटी उनके डेथ का रिस्पॉन्सिबल नहीं होगा, क्योंकि डॉक्टर पहले ही रिटर्न फॉर्म में बता चुका होता है कि पेशेंट इतने देर में अगर हॉस्पिटल से निकला तो इसको कुछ हो सकता है करके। ठीक है, this is Lama, बहुत इंपॉर्टेंट है, अच्छे से पढ़ना। The topic is completed, thank you.